खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़े और अब आपको सीधे लिए चलते हैं BSP सुप्रीमों मायवती इस वक्त एक प्रिस कॉन्फरेंस कर रही है हलाके लोगों को ये भी मालूम है कि स्री मोधी वे इनकी सरकार ने हमारे इस मने गड़बंदन को तोड़ने वैसे नुकसान पहुचाने का भी हर वैग जतन किया है प्रियास किया है कि उनके बस में जो उनके बस में था और इस करम में इनों ने अपनी सरकारी मशीनरी का भी अभी तक खूब जमकर दूरू प्योग किया है लेकिन इनके इन सब हद कंडों के बाब जूद भी जब हमारा ये गटबंदन काफी मजबूती के साथ डटा रहा है तो अब तक के चार चर्नों में बीजेपी को काफी पचारता हुआ लगता है हमें जो है बीजेपी को काफी पचारता हुआ लगता है तीछे जाता हुआ लगता है और अब परधान मंत्री सिरी नलेंदर मोदी ने सडियंतर के तहत हमारी दोनों पाटियों में अर्थाद बसपा बसपा में फूद डालों और राजकरों की निती अपनानी शुरू की है ताकि बाके के बचे तीन चर्णों के चुनाओं में बीजेपी अपनी कुछ इज़द बचा सके है और इसी फूद डालों राजकरों की हतास निती के तहती कल परताब गड़ में इनों ने बसपा वे सपा के बारे में वे सब बाते कही जो पूरे तोर से निराधार वे तथ हीन थी तथा उनका खास मकसद केवल यहां हमारी दोनों पार्टियों को आपस में लड़ाना व्या उनके समर्थ को भर्मीत करने का ही प्रयास करना था लेकिन सरी मोधी यह भूल गये हैं कि हमारा यह गटबंदन व्यापक जनहित वैदेश हित के लिए बीजेपी की जन वि यह गटबंदन की हमारी तीनों पार्टियां ही यह हर प्रकार की अपनी कुर्बानी देती रही हैं और आगे भी देती रहेंगे जिसकी खास वजे से हमारे इस गटबंदन को भारी जन विश्वास वा समर्थन प्राप्त है जो बीजेपी के सर्वोच निर्थित के पेट मे दर्थ होने का असली कारण यह है जनता भी इसे खुब समझती है और यही कारण है कि परदेश की सब समाज की दुखी जनता पूरी तरह से इस गटबंदन पर अपना आशिरवाद बनाये हुए हैं और इस संकल्ब के साथ काम कर रही है कि इस महीने 23 मई को बीजेपी गई औ और देश को एक निरंकुस्त वे एहनकारी सरकार से मुक्ती मिली इसके इलाबा केंदर में अगली सरकार वे अगले पीम की परवासिरी नरेंदर मोधिया एंड कंपनी के लोग ना करें तो यह जादा ही इनके लिए भैतर होगा और अब अगली सरकार जरूर बनेगी और जन ही ताय वस्तर जन सुखाई की ही सरकार बनेगी और फिर देश में यहां हर तरफ फैला खासकर भै गिरना संक्रिणता का बादल अब जरूर छटेगा तथा अब तक घुट घुट कर जीने वाली देश की लगभग 130 करोड जनता फिर यहां खुली हवा में ही सांस लेगी जिसकी हमें यह पूरी पूरी उमीद भी है इसके साथ ही पूरा देश यह जानता है कि इस चुनाओं में हमारे गडवंदन ने या उत्तर परदेश में भी कांग्रेस पार्टी के साथ किसी भी परकार का कोई चुना भी समझोता नहीं किया है और खासकर हमारी पार्टी आज भी अपनी पार्टी की सोच वे मूव्मेंट के मामले में विसेश कर कांग्रेस वे बीजेपी को अर्थात इन दोनों पार्टी को ही एक ही ठाली के चट्टे बटे ही मान कर चलती है लेकिन इसके बाब जूद भी हमने देश में आम जनहित में खासकर बीजेपी वे आरेस स्वादी ताफ्तों को कमजोर करने के लिए यहां उत्तर परदेश की अमैठी वे राइबरेली लोगसबा की सीट को कांग्रेस पार्टी के लिए इसलिए छोड़ भिया था ताकि इस पार्टी के दोनों सर्वोच ने था जो इन दोनों सीटों से ही फिर से यहां लोगसबा काम चुनाब लड़ेंगे और अब वे यहां से लड़ भी रहे हैं तो वे कहीं इन दोनों सीटों में ही उलसकर ना रह जाए यदि ये अकेले ही ये चुनाब लड़ते हैं और फिर कहीं इसका फाइदा बीजेपी उत्तर परदेश के बार जादा न उठा ले इसे खास ध्यान में रखकर ही फिर हमारे बने इसका बंदन ने ये दोनों सीटे कां मुझे ये पूरी पूरी उमीद है कि हमारे गड़बंदन का एक एक बोट और खास कर बीएसपी का अपना एक एक बेस बोट जिनकी संख्या अकेले जहां लगभग 22 वे 23 परतिक्षत हैं इन दोनों सीटों पर अमेटियो राइबरेली में तो ये सबी बोट तो हर हालत में या इन दोनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी के ही दोनों सर्वोच नेताओं को ही मिलने वाला है इसमें किसी को भी कोई संदे नहीं होना चाहिए और वैसे भी हमारा बोट ज़्यादा तर साइलेंट ही रहता है अर्थात अपने ज़्यादा दिखावे आदी के चकर में नहीं पढ़ता है और वै अपनी नेता का इशारा समझ कर फिर अपना एक एक बोट उसी ही पार्टी के उमीदवार को दे देता है जिसको उनकी नेता दिलवाना चाहती है यह सब किसी से छिपा हुआ नहीं है इसलिए हमारी पार्टी का खास कर बेस बोट, अमेटी वे राइबरेली लोगसमा की सीट पर केवल यहां कांग्रेस पार्टी के ही दोनों उमीदवारों को ही जाने वाला है इसमें कोई दोराय नहीं है हलाके यहां अन्य समाज के जो भी लोग BSP से जुड़े हैं वे भी इन दोनों ही सीटों पर जाने वाले हैं उनका भी बोट इन दोनों सीटों पर ही मिलने वाला है इनी जरूरी बातों के साथ अब मैं अपनी बात ही समाब करती हूँ धन्यवाल श., उसके उड़ी करता हूँ